नमस्कार, अगस्त महीने के masik rashifal में बहुत स्वागत है। तुला से लेकर मीन तक वाले अगस्त महीने में क्या प्राप्त करेंगे, दो चार दिन तो बीत ही गया है। थोड़ा हमारा स्टाफ चूँकि कांवड़ वगैरह लेकर के बाबा के धाम आदि जगहों पर गया, इसलिए थोड़ा विलंब रहा, लेकिन कार्यक्रम तो देना ही है आपको, तो आपके लिए लेकर के हाजिर हूँ। कन्या तक वालों का हमने पीछे बता ही दिया है, आज चर्चा करेंगे हम तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, मीन, इन छह राशि वालों के लिए अगस्त महीने का हाल। अगस्त महीने में ग्रहों की स्थिति, सूर्योदय कर्क राशि में, सूर्य वहीं बैठे रहेंगे। सिंह राशि में बुध शुक्र, कन्या का केतु रहेगा। मकर कुंभ राशि में शनि वक्री जीरो डिग्री के और राहु मीन में, बृहस्पति मंगल वृषभ राशि में रहेंगे। ये ग्रह निर्धारित करेंगे कि आपका अगस्त कैसा बीतने वाला है। आइए इस कड़ी में आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे तुला राशि की। लेकिन आपको बताएं कि आप हमसे 10, 11, 12 को गुवाहाटी में मिल सकते हैं, 20, 21, 22 को बनारस और 28, 29, 30 भोपाल। नीचे डेट्स देख लीजिए। इसके बाद सितंबर में कहाँ, अक्टूबर में कहाँ, नवंबर तक की डेट आ गई है। ये अगस्त का हमने बताया है। शुरुआत करते हैं तुला राशि से। भाई साहब, पढ़ाई की बात करें अगर तुला राशि वालों के लिए, दसम में सूर्योदय है आपका, तो मैटर थोड़ा सा उतार चढ़ाव का तो रहेगा, बहुत अच्छी स्थिति नहीं दिखती है, परेशान करेगा आपको। शिक्षा में प्रभाव पड़ेगा, पढ़ाई प्रभावित होगी आपकी कई तरह से। थोड़ा संभल कर रहने की आवश्यकता होगी। 8, 11, 19 तारीख स्ट्रगल है। व्यापार तुला राशि अगस्त 2024, रिस्क नहीं लेना है। प्राइवेट सेक्टर प्रभावी रहेगा, शुभ रहेगा।
परिवर्तन का समय 20 अगस्त के बाद। सरकारी क्षेत्र प्रेशर फील करेंगे, काम जैसे होते होते रुक जाएगा, अचानक कुछ स्थितियां हाथ से स्किप होंगी। दाम्पत्य जीवन तुला राशि, मंगल की स्थिति वृषभ में है, आठवें में है, स्थिति अच्छी नहीं है, नुकसान उठेगा। लव लाइफ, शनि वक्री है, बिना कारण ब्रेकअप हो जाएगा, बाद में हंसी आएगी कि यार कुछ रीज़न भी नहीं था, अच्छा भला रिश्ता खत्म कर दिया। हेल्थ तुला राशि, जुखाम, पेट, नेत्र, लीवर, सोल्जर्स पेन बना हुआ है। ये सारे दोष आठवें के मंगल से जनरेट हो रहा है। बता देंगे, लॉजिक देंगे, हवा में बात थोड़ी होता है कि कुछ भी बोले जा रहे हैं, लॉजिक। उपाय आगे लास्ट में बताएंगे सभी राशियों का एक साथ। वृश्चिक राशि, कुछ बेहतर तो हुआ है और बेहतर होने की उम्मीद है। पढ़ाई संतुलित है, शिक्षा में अवश्य लाभ होगा। पढ़ाई के लिए योग अच्छे हैं, भाग्येश भाग्य स्थान पे सूर्योदय है, तो कुछ बड़ा है, कुछ बहुत अच्छा है। दिनांक 10, 16, 26 और 30 तारीख शुभ होगा। नई जगह एडमिशन हो, विदेश जाना हो, सब कर सकते हैं। व्यापार की बात करें वृश्चिक की तो यहाँ थोड़ा सा टफ सिचुएशन है, रिस्क लेना भारी पड़ेगा, अस्थिर मानसिकता इसमें घातक बनेगा। कुछ प्रभाव ऐसा होगा जो आपके लिए नासूर बन जाएगा, पैसा कहीं ब्लॉक हो जाएगा। खास तौर पे दिनांक 16 के बाद परिस्थितियां प्रतिकूल होंगी। प्राइवेट सेक्टर, यात्रा का विशेष लाभ, मानसिक शांति अवश्य प्रभावी रहेगा। बॉस प्रसन्न रहेंगे। बॉस का बदलाव दिनांक 14 से 18 के बीच में, डेस्क बदल सकता है 20 से 24 के बीच में। पैसे के लेन देन में ध्यान दें। सरकारी क्षेत्र दम दम बम बम अच्छी स्थिति में।
गवर्नमेंट सेक्टर बहुत दिव्य तरह से फायदा देगा। दाम्पत्य जीवन सप्तमेश शुक्र अपने से चौथे सिंह राशि में है, ठीक स्थिति है, कोई बहुत बुरी भी नहीं है तो बहुत अच्छी भी नहीं है, निभ जाएगी अगस्त का महीना, ऐसे ही चला जाएगा, सूखा सूखा, न बहुत झगड़ा न बहुत प्यार। लव लाइफ बहुत अच्छी स्थिति में है। विवाह की चर्चा के लिए ये महीना बहुत माकूल है। मंगल शनि छोड़कर किसी भी दिन बात कर लीजिए। कोई लाइफ में नहीं था, सिंगल थे, तो इस महीने किसी न किसी के लाइफ में आने की संभावना हंड्रेड परसेंट है। बात करेंगे अब अगली राशि धनु की। चीजें अच्छी हैं, ठीक ठीक चल रही हैं। आठवें में सूर्योदय है, सोलह अगस्त तक की स्थिति ऐसे ही रहेगी, बस कमोबेश उतार चढ़ाव। पढ़ाई कम हो पाएगी, अचानक कुछ रुकावट परेशानी नुकसान दे सकती है। शिक्षा में अचानक किसी न किसी रूप में आपको परेशानी होगी। व्यापार टेंशन ना लीजिएगा, बिजनेस में सोच से भी बेहतर परिणाम मिलेगा। दिनांक ग्यारह, छब्बीस और तीस तारीख शुभ रहेगा। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति आपके हिसाब से चलती जाएगी। नई नौकरी की संभावना बनेगी, अच्छी तरह से आप आगे बढ़ेंगे, नई दिशा में कदम बढ़ेगा और आप पॉजिटिवली सब कुछ प्राप्त करेंगे। सरकारी क्षेत्र आपके लिए कुछ बेहतर परिणाम दे रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति को लेकर के सोचना विचारना नहीं है। डेट हम लिखा देते हैं आठ, सत्रह, बाईस, तीस, ये सावधानी बरतने वाली तारीख है। दाम्पत्य जीवन सप्तमेश बुध शुक्र के साथ भाग्य स्थान पर है तो चिंता नहीं, भाग्य के सहारे मैरिड लाइफ की गाड़ी खिंच जाएगी। सावधान रहने वाली तारीखें संक्रांति की तारीखें होंगी, ध्यान दीजिएगा।
लव लाइफ, अपनी वाली चलाने के चक्कर में चीजें बिगाड़ेंगे आप, ये बहुत अच्छी स्थिति नहीं है, बिगड़ेंगी चीजें, सावधानी बरतने की जरूरत है। बात मकर राशि की करते हैं। सप्तम भाव में सूर्योदय है। ये माह जैसे आपके लिए कुछ सौगात लेकर के आने वाला है, शुरू हो चुका है। पढ़ाई में एक अलग तरह का आदर्श स्थापित करेंगे। शिक्षा का प्रभाव बहुत अनुकूल और बेहतरीन रहेगा, तेजी से आगे बढ़ने वाला रहेगा। कुछ बड़ा प्राप्त करके और फिर आप चेंज करेंगे। व्यापार की स्थिति आपके लिए कुछ नुकसान दे रही है, जिस पर आपको ध्यान देना होगा। उतार चढ़ाव से युक्त व्यापार, कष्ट देने वाला व्यापार, रिस्क ना लेने वाला व्यापार। दिनांक 10, 16, 22 और 29 तारीख सावधानी रखने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर एक नई शुरुआत की तरफ इशारा करता है, सम्यक संतुलन की तरफ इशारा करता है, मतलब बराबर बैलेंस की तरफ। कार्य क्षेत्र में आप मेहनत करेंगे और उसका रिजल्ट भी आपको दिखेगा। अप्रेजल, सैलरी बढ़ाना, इसकी पैरवी आदि कर सकते हैं। सरकारी क्षेत्र थोड़ा सा टफ प्रभाव दिखाएगा, नुकसान दे सकता है, आप पर गाज गिर सकती है। कुछ गलत किया होगा तो उसका रिजल्ट दिखेगा, कुछ गलत किया होगा तो उसका रिजल्ट दिखेगा। आपके लिए बहुत संवेदनशील स्थिति रहेगी। दिनांक 8, 14, 22 और 30 तारीख सावधान रहें। दाम्पत्य जीवन मकर राशि सप्तमेश आपकी राशि में रहेगा, तो पति पत्नी के बीच के तालमेल को थोड़ा संभाल कर चलने की आवश्यकता है। लव लाइफ बहुत संतुलन में रहेगा, परेशानियों से बाहर निकलने का मौका मिलेगा, एक नई शुरुआत आपका इंतजार करेगी। कुछ बेहतर होने वाला है ऐसा आभास आपको होगा। दिनांक 4, 11, 22 और 30 तारीख शुभ हो। चर्चा करेंगे अब स्वास्थ्य की। लीवर, आंख, पेट की समस्या और किडनी से दिक्कत हो सकती है। उपाय आगे बताएंगे, जल्दी से जान लेते हैं। कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए चंद्रमा सूर्योदय जो है छठे भाव में है, गुप्त दुश्मन तैयार रहेंगे। पढ़ाई के लिए बड़ी मुश्किलें आएंगी, उतार चढ़ाव बढ़ेगा, शिक्षा नहीं हो पाएगी। पूरे माह कई प्रकार की और दिक्कतों के कारण पढ़ाई से विमुखता रहेगी। व्यापार की बात करें तो बिजनेस बहुत बेहतर आप करेंगे, रिस्क लेंगे, परिणाम उज्जवल मिलेगा। बिजनेस कुंभ राशि अगस्त 2024 खास तौर पर दिनांक 12, 16, 26 और 30 तारीख शुभ होगा। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय फेवर करेगा। प्राइवेट सेक्टर कुंभ राशि अगस्त महीना बहुत अच्छा नहीं है। परिवर्तन मत करिए, जैसे हैं टिके रहिए, शांति के साथ चुपचाप काम करिए। सरकारी क्षेत्र 8, 14, 22 और 26 तारीख शुभ होंगी। परिवर्तनशील समय रहेगा, काम में मन लगेगा, बॉस प्रसन्न रहेंगे, कुछ बड़ा करने की चाह पूरी होगी। दाम्पत्य जीवन सप्तमेश सूर्य अपने से द्वादश कर्क में चल रहे हैं। हस्तक्षेप बहुत होगा बाहरी लोगों का। मैरिड लाइफ में बहुत डिस्टरबेंस होगा, परिस्थितियां आपके लिए नुकसानदेह रहेंगी। लव लाइफ हर प्रकार से आपके लिए अनुकूल है, अवसर अच्छे मिलेंगे, एक दूसरे के करीब आने का मौका मिलेगा। सिंगल थे तो 17-18 के बाद प्रयास किसी न किसी के प्रपोजल पर विचार कर सकते हैं। स्वास्थ्य आगे बताएंगे हम उपाय इसका। स्वास्थ्य के मामले में हड्डियों की समस्या और किडनी की समस्या हो सकती है। अंतिम राशि मीन अगस्त 2024। मीन राशि वालों के लिए सूर्योदय पंचम भाव में है, भाग्य साथ देगा इस महीने। बृहस्पति भी भाग्य स्थान पर देख रहे हैं तृतीय भाव से। पढ़ाई बहुत बेहतरीन, शिक्षा में अवसर अच्छे मिलेंगे। व्यापार आपके लिए अनुकूल रहेगा, हर कदम पर शुभता देगा। प्राइवेट सेक्टर को लेकर के सजगता अनिवार्य है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए कुछ नई योजनाओं पर कार्य करने का अवसर देगा। दिनांक 9, 18 और 24 तारीख शुभ होगा। दाम्पत्य जीवन थोड़ा बहुत परेशान कर रहा है, जिस पर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। ज़्यादा मेहनत लड़ पड़िएगा, भागिएगा मत। दाम्पत्य जीवन मीन राशि बुध अपने से द्वादश हैं, परेशान तो करेंगे, सिर्फ इस वजह से कि आप दूसरों की सुनी बातों पर ध्यान देंगे। किसी ने बोल दिया कि पत्नी ऐसे कर रही थी, आपने एक्सेप्ट कर लिया, एक बार पूछना भी नहीं समझा उचित, क्योंकि बुध छठे है, अपने से द्वादश है। भटकाव के भी चांसेस बनेंगे इस महीने, इधर उधर ताक झांक दोनों पक्षों का ध्यान दीजिए। लव लाइफ बहुत बेहतरीन, हर प्रकार से शुभ, एक दूसरे के प्रति समर्पित। चंद्रमा की स्थिति अद्भुत है, हंड्रेड परसेंट विवाह की चर्चा होगी। स्वास्थ्य, जुकाम खांसी के साथ साथ हड्डियों की दिक्कत, माइग्रेन और पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अब बता देते हैं आप सबको एक साथ। तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन वाले प्रयोग के तौर पर प्रत्येक प्रातः दूर्वा सर से वार कर बाहर फेंकिए और 24 बार गायत्री मंत्र का जाप करके ही आगे बढ़िए। <clears throat> ये दो उपाय करना आपके लिए हर तरह से शुभ रहेगा। तो आज के लिए इतना ही, अब अनुमति चाहेंगे। बनारस 20, 21, 22 तारीख रहेंगे और गुवाहाटी 10, 11, 12 रहेंगे। बुकिंग करा लीजिएगा। बीच में गाजियाबाद रहेंगे, जहां भी डेट के बीच में गैप पा रहे हैं उस टाइम गाजियाबाद हेड ऑफिस है, मुलाकात कर सकते हैं। नंबर आपके सामने। धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी।
कर्ज कोर्ट विवाद, मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।